हेलो एवरीवन, तो यार CBSE term 1 को लेकर के आप सभी के दिमाग में अब जो है टेंशन का लेवल कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया, क्योंकि अब जाकर के आप सभी के यार माइनर सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके हैं। अब जाकर के हमारा मेजर सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाले हैं और मेजर सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम में आप सभी को टेंशन हो रखी होगी अभी कि क्या वो POSTPONED हो सकते हैं, क्या वो हमारे जो होंगे वो इजी पेपर आएगा या हार्ड पेपर आएगा। आप सभी के लिए यार बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है और बहुत सारे बच्चे अपने माइनर सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम में गलतियां कर रहे हैं या मेजर में करने वाले हैं, वो सारी की सारी अपडेट बताने वाला हूं। तो इसलिए यार वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि आप लोग वीडियो को स्किप कर देते हो और बाद में जाकर के कहते हो कि यार आपने गलत बताया था या आपने पूरी वीडियो नहीं देखते हो और फिर जाकर के बोलते हो गलत बताया था, इसलिए पूरी वीडियो देखा करो। यार आशा करते हैं कि आप सभी की term 1 की एग्जाम्स की प्रिपरेशन अच्छे से चल रही होगी और आपको तो पता ही होगा कि यार इस बार जो बोर्ड एग्जाम्स होने वाले हैं वो नए MCQ pattern पे होगा और जब आप एग्ज़ाम हॉल में जाओगे यार तो आपको एग्ज़ाम पैटर्न से फैमिलियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बच्चों आपको यही प्रिपरेशन में आपको बहुत सारे डाउट्स भी आएंगे, इसलिए अनअकैडमी आपके लिए लाया है कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन पैकेज। डाउट्स पूछो विथ आस्क और डाउट फीचर जो कि 24/7 होता है, और प्रैक्टिस करो with emerge mega mock board exams. ये स्पेशल मॉक टेस्ट रहेगा आप सबके लिए, क्योंकि इस बार अगर आप इस टेस्ट में आपको टॉप करते हो तो आप जीत सकते हैं 50 लाख रुपए तक के प्राइजेस। टॉप रैंकर्स को मिलेगा MacBook Air, iPad Pro, OnePlus 9, iPhone 12, laptop. इसके साथ ही साथ आपको यार हेडफोन्स, अनअकैडमी के ब्रांडेड ट्रॉफीज़ और गुडीज़ मिलेंगे। जो नेक्स्ट हमारा मॉक टेस्ट होने वाला है उसकी डिटेल्स यार 27 नवंबर से 30 नवंबर के बीच में होने वाला है। 10th और 12th के लिए होता है और सब्जेक्ट जो है वो आपको दिख जाएंगे और ये शाम 5 से 6:30 बजे तक होता है। सिर्फ आप एक ही डाउट पूछने पर भी आप एलिजिबल हो जाते हो फ्री सरप्राइज बॉक्स के लिए। इधर ही हमारी ख़त्म नहीं होती है। अनअकैडमी के आस्क का डाउट फीचर से आप अनलिमिटेड डाउट्स पूछ सकते हैं, वो भी 24/7। और अगर आप 10 डाउट्स पूछेंगे तो आपको मिलेगा 15 दिन का अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ये फ्री की चीज़ मैं आप सभी के लिए लाता ही रहता हूँ। ये ऑफर यार CBSE class 6 से 12 तक वालों के लिए है, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड वालों के लिए है, IT JEE वालों के लिए है, नीट फाउंडेशन वालों के लिए और NTSE वाले बच्चों के लिए भी है। AAD को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं? Go to ask a doubt feature में आपको क्लिक करना है, वहाँ पे क्लिक करके आपको अपनी जो डाउट है उसको अपलोड कर देना है फोटो खींच करके, और then जा करके आप सभी को बस सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। तो लर्नर्स यार इससे बेहतर मौका आप सभी को कभी नहीं मिल सकता term 1 की एग्जाम्स की प्रैक्टिस के साथ साथ प्राइजेस जीतने का। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, अभी जाकर के फ्री ऑफ कॉस्ट आप इनरोल कर सकते हो और फ्री में मॉक टेस्ट भी दे सकते हो और फ्री में डाउट्स भी पूछ सकते हो। और डाउट्स पूछने के बाद आप सभी को फ्री में अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगा। आपको वहाँ पे जो हमारा कोड आपको डालना है TRI10, आपको कोड यूज़ करना है और TRI10 code use करने के बाद आप सभी को यार फ्री ऑफ कॉस्ट में ये सारी चीज़ मिल जाएगी। सो जल्दी से जा करके एनरोल कर लो। और अगर आपको कोई दूसरा अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना होगा तो उसमें भी आपको 10% ऑफ मिल जाएगा इसी TRI10 code से।
सो जल्दी से जाकर के लिंक डिस्क्रिप्शन में देकर के यार मैं आता हूँ मेन बात पे।
जाकर।
आप सभी के लिए अभी जो सबसे बड़ा एक नोटिस आया है सीबीएसई की तरफ से, वो पहले मैं डिस्कस करना चाहूँगा और उसके बाद जाकर के आगे की बातें बताना चाहूँगा। सबसे बड़ा नोटिस अभी ये आया है कि जो माइनर सब्जेक्ट्स के एग्जाम हुए हैं, उन माइनर सब्जेक्ट्स के एग्जाम में जिन बच्चों ने भी छोटी मोटी गलतियाँ की हों, ऐसी नहीं कि यार आप लोगों ने क्या किया कि ऑप्शन ही नहीं लगा रखा है तो टीचर जो होगा वो आपका ऑप्शन भी लगा देगा, ऐसा नहीं होगा। आपका अगर छोटी मोटी गलती कर रखी है, जैसे मान लो आपने ए ऑप्शन पे गोला लगा दिया, ठीक है, आपने टिक करना भूल गए या बॉक्स में भरना करके आप सभी का यार टीचर जो है वो आपका सही कर देगा उस चीज़ को।
जाकर।
उन्होंने कहा है कि बच्चे यार फर्स्ट टाइम दे रहे थे और छोटी मोटी गलतियां उनसे अगर हो भी जाती है तो हम लोग उसको यार ठीक कर देंगे, ठीक है। इसका मतलब ये कहीं नहीं से नहीं है कि आपने यार ऑप्शन नहीं लगाया, आपका सर जो है जो सही आंसर होगा वो वाला आपका लगा देंगे, ठीक है, ऐसा नहीं होने वाला है। आपकी छोटी मोटी जो गलतियाँ होंगी किसी नेमिंग में भरने में या कोई भी चीज़ जो आपने गलत करी होगी उसको यार वो लोग करेक्ट कर देंगे। और जो दूसरी अपडेट है आप सभी के लिए यार कि इस बार कोई भी बच्चा जो है फेल नहीं होगा, ठीक है। लेकिन फेल ना होने का ये मतलब कतई नहीं है कि आप लोग यार पढ़ाई ना करो, अच्छे से पढ़ाई ना चल रही हो। आप अगर आप सब एब्सेंट हो गए तो आपके लिए दिक्कत की बात हो जाएगी। आप लोगों को एब्सेंट नहीं होना है। आप सभी के लिए जो टीचर्स हैं, ठीक है, जितने भी यार घर पे थे उन सभी को बुला लिया गया और चेकिंग स्टार्ट कर दी गई है। और जैसे आपके मेजर सब्जेक्ट्स के भी एग्जाम होंगे, सबकी चेकिंग बहुत ही जल्दी, यानी कि 1 से 1.5 हफ्ते के अंदर, 10 दिन के अंदर ही आप सभी को यार अपने नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। कोई रिपोर्ट कार्ड नहीं मिलेगा क्योंकि फेल पास की बात ही नहीं है, तो जा करके आप सभी को नंबर बता दिए जाएंगे। तो ये टेंशन भी आपकी ख़त्म हो जाने वाली है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो यार, और Ask a Doubt feature का यूज़ करा करो, क्योंकि अगर आप लोग यूज़ नहीं करते हो तो आपका ही घाटा है उसमें। और फ्री में मॉक टेस्ट दो, क्योंकि पेपर से पहले आपका मॉक टेस्ट दे लोगे तो पता चल जाएगा कि कितने पानी में हो, ठीक है। सो जल्दी से जाकर के मॉक टेस्ट दे लो। सो बस यार, thank you for watching the video. जय हिंद, जय भारत।